तंगना और बॉल्यूट के बीच का घमासान और बढ़ गया है प्रोड्यूसर निखल दिवेवी के ट्वीट पर जवाब देते हुए टीम कंगना रनॉट ने ट्वीट किया है लिखा कि बॉल्यूट पे दुनिया हस्ती है देश का हज जगह मखौल बनाया जाता है पैसे और नाम तो दाउद में भी कवाया मगर इज़त चाहिए तो उसे कमाने की कोशिश करो काली कर्टूते छिपाने की नहीं तो आपको हम बता दे कि लगतार एक के बाद एक ये विवाद बढ़ता जा रहा है और अब टीम कंगना ने ये ट्वीट करके कहा है कि किस तरह से उन्होंने कहा है कि बॉलिवूट का हर जगह माखौल उडाया जाता है बॉलिवूट पर कंगना के हमले अभी भी जारी है हाले कि कंगना रना उत मनाली पहुँच चुकी है लेकिन उसके बावजूद बॉलिवूट को लेकर ड्रक्स कनेक्शन को लेकर और जिस तरह का ड्रक्स का मकरजाल है बॉलिवूट में उसको लेकर कंगना के हमले जारी है मौसमी सिंग हमारे साथ जुड़ाई है मौसमी, कंगना अभी भी हमलावर है और नाम लेकर बकायदा कई लोगों को सीधे टारगेट करते हुए कंगना ने एक बार फिर से और उनकी टीम ने अभी ये नया ट्वीट किया है और जिसमें बॉल्यूट को टारगेट किया बिल्कुल देखिए अगर जिस तरह से कंगना रनोत लगातर धड़ाधर चाहे वो बयान बाजी हो या ट्वीट पे ट्वीट हो उससे वो सीधे तोर पे ये साफ कर दे रही है कि वो अब उन्होंने ये लोहा ले ही लिया है कि वो बॉल्यूट में जो उनके पास राज है उनका परदा फाश करके रहेंगी और चाहे उसमें उन पर कितनी भी उंगलियां उठें वो पीछे नहीं अटेंगी यही वज़े कि आप देखें कि आप कंगना की टीम बॉलीवूट का जिक्र कर रही है एक तरफ जैसे ही जया बच्चन ने संसद में एक बयान दिया उस पर पलटवार करते हुए कंगना रनौत ने अमिताब बच्चन और जैबच्चन की बेटी श्वेता को भी इसमें घसीटा अभिशेग बच्चन पर भी उन्होंने कटाक्ष करते हुए तंज करते हुए जैबच्चन को कहा कि हमारा भी आप खयाल करिये तो एक जो दरार है बॉलीवोड में इस पूरे ड्रग राकेट को लेके तू-तू-मेमे से लेके वार और पलटवार अपने चरम पर है और उसका घमसान आपने देखा कि एक जो तुफान मुंबई से उठा था उसकी गूर जब पार्लिमेंट में संसद में साफ तोर पर